हेलो फ्रेंड्स मैं हूं कमल आपका मेरे चैनल इन्वेस्ट वाइज में बहुत-बहुत स्वागत है मारे आज की वीडियो एक बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक पे है इसका नाम है अल्टिमेट गाइड फॉर लेरिंग दवेस्टिक्स ऑफ कैंडल स्टिक पैटन्स तो कैंडल स्टिक पैटन्स को पूरे तरह से मैंने एक्स्पेंड करना ही कुशिश की है उसके छोटे से छोट स्टॉक में एंटर करूं कब कि स्टॉक से बाहर निकलूं मेरे को कहां पर हाइस पॉफिट मिलेगा किस प्राइस पॉइंट पे किस प्राइस पॉइंट से मुझे बचके रहना है क्योंकि उसमें नेगेटिव रिटन हो सकते हैं तो आप उच्छा खरीदना अवाइड करें तो अगर कोई स्टॉक माली यह उपर उठने वाला है नीचे जाते समय तो आपको पता लग जाएगा तो आप नहीं बेचेंगे उसको और उसी तरह से अगर एक स्टॉक बहुत ऊपर है और आपके वाद स्टॉक है तो आप उसको सही समय पर बेच पाएंगे नीचे गिरने से पहले या आप उसको जब वो ऊपर जा रहा है और पोवरबॉट पोजिशन आगे तो अब उसको नहीं खरीदेंगे आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जूरूरूरू कीजिएगा ताकि आपको मेरे आने वाले और वी वीडियो उसके बार मे है और उनके फायदे क्या क्या है तो सबसे पहले हम थोड़ा बेसिक इसका बैक्राउंड समझते हैं तो कंडल स्टिक पैटरंग एक टेक्निकल इनर्सिस का बहुत ही एफेक्टिव और इंपॉर्टन टूल है यह सिस्टम शुरू हुआ था लगबग 400 साल पहले और इसको श क्लोस कहां हुआ यह प्लॉट करते थे डिले बेसिस पर रिकॉर्ड करते थे और उसके बेसिस पर देरे और पिरोड ऑफ टाइम उसको उसको रिफाइन किया गया और अल्टिमेटल एक ऐसे स्टेज पर पहुंचाए गया जहां पर वह एक फुल फ्लेजट टेक्निकल अनर् पहले खरीद रहे थे नंशस्य फरीड़े यह पहले बिरेग्टल को लिख रही हो सकता है और फ्रवता मिनट का चाट बीयों सकता है एक घंडे काृस्ट इससक्ता है एक दिन अच्छाड बैश्चार बहुता है क्मिने का चार्ट अच्छार बीचाइब इसकता है तो यह चेंज इन सेंटिमेंट जो है क्योंकि जैसे अगर आपने देखा होगा जो रोग खास करके डेट टेटिंग करते हैं उन्हें देखा होगा कि एक स्टॉक ऊपर जा रहा था सडनली उसमें चेंज आ गया और वह स्टॉक अल्टिमेटी नेगटिव में क्लूज हुआ ज इससे आप एक informed decision ले सकें और उससे बहुत यह clear picture मिल जाती है कि आज किस तरफ है या आने वाले दिनों में किस तरफ जा सकता है और हर पैटर्न एक अलग कहानी बताता है कि उस दिन उस यह उस particular price point में क्या हुआ यह आने वाले slides में आने वाले जैसे से मागे बढ़ेंगे इ यह है candlestick patterns का कि जब एक stock या एक commodity asset oversold position लेवल पर होती है और वहां से बढ़ने लगती है यह और बोट लेवल पर आ गया एक stock या commodity और वो गिरने लगती है तो उसमें जो signals हैं जो candlestick patterns चार्ट देते हैं बहुत ही असान है समझना और अगर किसी को समझ में आ जाएं और उस impact कैसे करना है उसके बाद में वह अपने गेंस को maximize कर सकता है सही समय पर बेच के सही समय पर खरीद के यहां अगर बेचने वाला था और stock उपर जाने वाला है तो वह नहीं बेचेगा अगर वह stock और नीचे गिरने वाला है पहले सी नीचे गिर रहा है कई वर लोग क्या करते हैं कि बहुत जल्दी खरीद लेते हैं किसी तो यहां से उपर जाएगा लेकिन बहुत बार ऐसा नहीं होता है वह stock और गिरता चला जाता है तो उससे अगर आदमी उस लेवल पर खर है कि इसको इंटरपेट कैसे करें तो उसकता है पचास पर खरीद ले और उसको अल्टिमेटली मुक्सान होता रहेगा क्योंकि सब्सक्राइब नीचे गिरता रहेगा तो इनसान को लगा मेरे पैसे डबल हो गए तो चलो 100 पर बेज देते हैं वाट क्या पता वह stock 100 से प्रइदा है उसको भी बढ़ा सकते हैं और लॉसको भी कर सकते हैं है इस बहुत ज़ादा जूर रखियो है कि तो इसका जवाब यह यह कि दो तरह की अनलसी होते हैं सबसे पहला होता है फंडेमेंटल नाल्यस सेफ दूसरा होता है जो सब्सेरा अलग एक्रिटियर किया अल एक्यूटी रेशो कोस्ट इंकम रेशो प्रॉफिट मार्जन एक्यूटी एक्सेक्टर और फानेशल पॉफरमेंस के अलावा बड़ी सारी और चीज़ें भी फंडेमेंटरल नादिस्ट में कांट होती है जैसे कॉपट गवर्नेस के स्टैंडर्स क्या है मैनेजमेंट कैसी उ कास बढ़ गी यह नए प्लें की कास बढ़ गी यह देटो डे मैं उसको फ्यूल की दूर्व पढ़ती है तो मालीजे क्रूड ऑल की कास बढ़ गी तो ऑटमेटिकली उसके जो अप्रेटिंग कॉस्ट है वह बढ़ जाएगी और उसके वैसे उसका प्रॉफिट कम हो को नुफसान होता है वो नीचे गिरते हैं लेकिन यह भी देखना जुरूरी है कि इंपॉट कॉस्ट बढ़ने से यह कुछ और चीज़ें बढ़ने से लोगों की सलरी बढ़ाने पड़ गई या कोई और वज़ा होगी तो क्या कंपनी अपने प्राइस कर सकती है जिसे माली और बाकी बाकी जो कंपनी से वह उनको देखके अपने प्राइस बढ़ाती है बहुत कम ऐसा होगा कि कि किसी कंपनी ने पहले प्राइस बढ़ा लिए और यह देखना जुरूरी होता कि उस कंपनी के में और क्या-क्या इंपॉर्टन डवल्मेंट्स हो रही है जैसे कि इस पर उसमें जो अलग-अलग डील्स हुए हैं जिससे सिल्वर लेक ने लिया है जिसे फेस्बुक ने लिया कई और कंपनी ने लिया के क्या ने लिया तो इंपॉर्टन डेवल्मेंट्स जो है बड़ी जुरूरी हो जाती है यह देखने के लिए कि वह क्या रियक्शन दे सकत रहता है और उनका कंपनी में इंपक्ट क्या पड़ेगा स्टॉक प्राइज के उपर तो यह सब चीजें फंडमेंट्र में बहुत महत्वर रखती है लेकिन जारत तर रिटेल इंड्रेस्ट्स जो हैं वो क्यूंकि फंडमेंट्स जानते नहीं है कैसे करना होता है और उनकी पर फिर भी स्टॉक प्राइस उपर नीचे क्यों जाते है इस कंपनी का यह भी सूचने वाली बात है कि जो कंपनी के अंदर लो काम करते हैं यह जो बहुत बड़े-बड़े के इंवेस्टे हैं उन लोगों को पहले से ही मालों होता है कि कंपनी आंदर क्या डूर्पमेंट आ सकती है तो रही है कि इंपर्मेशन का फाइदा उठाके यहां तो स्टॉक खरीद लिए अपना स्टॉक बेचने और उसी तरह से जो बड़े इंवेस्टर्स हैं वह लोग भी मोर और लेस कंपनी के साथ में रहते हैं तो उनको पता होता है क्या होने वाला है तो कोई फॉर्मल अनौंस्ट होने से पहले आपने द जाएंगे तो उससे पहले ही वह स्टॉक को बढ़ा रहते हैं और जब नीचे गिरने वाला है तो पहले सी बेजने और स्टा कर लेंगे तो जब पॉब्लिक के पहुंचेगी फॉर्मली जब अनौंस्ट होगी उस न्यूस की तो जब तक पॉब्लिक बेचने जाएगी तो प्राइस बहुत नीचे कि इच्चोगा होगा तो उस समय हो सकता है बड़े इंवेस्टर जो है अगर उनको लगे कि काफी नीचे का प्राइस है और इस प्राइस पर बहुत अच्छा है तो पब्लिक जब बेचने जाए तो वह उसको उठा रहे हैं त यहां कि वह उच्छी मेन जाता शचींता फोड़े सबने के बार इक डब बर जाता है और उसी तरह से वह बेचने जाते हैं तो कि इस समय करना चाहिए चाहिए जिए जोन्हाउस की अदो पारने लोह चीजों में से कुछ भी चीज धंग से जानते नहीं है तो अब पता किसे चले कि कोई प्राइस जो है वो बहुत जादा है और इस प्राइस पर उसको नहीं खरिदने चाहिए यहां कोई प्राइस बहुत कम है और अगर वो स्टॉक उस इंवेस्टर के पास है तो इस फॉक पर है इंडिकेटर्स बताते हैं मैं क्या करना है तो इसमें जो चार्ट सैंशाट करेंजर हो गया चाठ अबब हुए सब चिजें आपको 1 इंडिकेशन देंगे इस इस सब्राइब और यह सारे सवालों का जवाब अपको उन च्ट्राइब से पाइटन को इंटर्पेटर को इंटर्पेट कैसे करना है तो जो समझता होगा और गलतियां नहीं करेगा जो बाखी लोग करते हैं और उस वजह से उसके लॉस भी नहीं होंगे और उसके फायदे भी बहुत जाद होंगे कि वह high पे नहीं खरीदेगा high पे बेचेगा low पे नहीं बेचेगा low पे खरीदेगा बलकि अगर वास चॉँब तो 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 टेकनिकान अलेसिस थार्टरण से यह चलिए आईए यह सीखते हैं हमने बैग्राउंड तो देख लिया कि क्यों ज़रूरी है तो अब मैं आपको बेसिक से इस इंपॉर्टन कॉंसेप्स हैं बहुत ही असान भाषा में आपको सुन जाता हूं ताकि आपको पूरे समझ में आ जाए कि चार्ट्स क्या होते हैं और उनको कैसे इंटरपेट के जाना चाहिए कि कौन सा प्राइस घ्लत है कब खरीदें कब बी इस वीडियो में मैंने कैंडल सिक पैटन इतने अच्छे तरीके से सुनानी कुशिश किये कि अगर आप ये वीडियो धंग से देख लेंगे और समझ लेंगे तो आपको कैंडल सिक पैटन्स पे कोई और वीडियो देखने की जुरूर कभी नहीं बढ़ेगी सबसे पहले ये सम्भनना दूरे है कि कैंडल के पार्टि क्या होते हैं तो में दी सिक होता है और दूसरे वांगा से शाडो दो तरीके में जो part है यह इसको बोलते हैं body उसके बाद जो ये part है यह वाला इसको बोलते है upper shadow में जो highest point है यानी कि यह यह हो गया उस ताइम फेरेम का highest point यानी कि जहां तक प्राइस गया अश्य यह वाला part जो है इसको बोलते हैं लोड शैडू इस इसमें जो लोइस पॉइंट है यान की यह वाला पॉइंट जहां तक यह ब्लाक वाली जो लाइन है वह आ रही है उसको बोलते हैं लोइस पॉइंट ऑफ टाइम फ्रेम तो चाहे वह पांच मेंट का चार्ट हो चाहे वह एक महीने का चार्ट हो उस प्राइ प्राइस पॉइंट जहां तक लोईस गया मालिज एग्जम्पल के तौर पर एक स्टॉक 90 पर शुरू होता है सब्सक्राइब तक गिरता है तो सब्सक्राइब लोगया सब्सक्राइब लोगया 90 जो गया ओपनिंग और असी हो गया उसका अब आपको यह बता दें कि यह जो रिटि ग्रींग ग्रींड कैंडल उसमें अपंटmak हमेशां लो होती है भी और हमेशां हाई होती आ होती है तो यह हो गया बुलिश मेंम क्यों तब प्राइस उपर गया तब मालिजे बंद हुआ 100 पे तो यह इस तरह से केडल बनेगी तो यह जो पॉइंट है जोह स्लीज में लिखा हुआ है वह होगा 110 पे जो क्लूज है वह घ्या सोप के जो पन था प्र गया 90 पे और जो लोइस प्रेंट है वह हो गया आसी पे यह पॉइंट असी हो गया और बंद हुआ नभे पर तो यह अपर शाड़ो लोवर शाड़ो और बॉड़ी आपको मैंने समझा दिया है इसमें अगर कोई डाउट हो आपको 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 में जुरूर लिखेगा माम समझता है कि केंडल कितने तरीके की होती तो मैंनली केंडल के पांच तरह के प्रकार होते मैं आपके सामने एक पहला तो हूठल जिस में तो अपर और लावर दोना ही नहीं होते है यह कोई सारब एक च्वाटा है उपनिग मारू बोजू तो ओपनिग में लूवर शैडों नहीं हो प्राइस नीचे बंद हुआ अपने हाई से लेकिन नीचे का कोई शाड़ो नहीं बना तो अपर शाड़ो बना 10 रुपे का और उसी तरह से क्लोजिंग मारू बोजू होती है जिसमें मालेज ये फर एक स्टॉक नब्बे पर खुला नीचे की 80 रुपे तक तो लोगी क्लोजिंग मारू बोजू में कोई अपर शाड़ो नहीं होता है सरा लोग शाड़ो होता है तीसरे तरह की कैंडल होती है डोजी जिसमें अपर शाड़ो और लोग शाड़ो ही होते हैं और बाड़ी या तो बिलकुल नहीं होती यानि कि बाड़ी नहीं होती का मतलब यह है कि जो ओपनिंग प्राइस होगा उसी पर वापिस आके शेर बंद होगा और उसमें ऊपर की म सब्सक्राइब के अलावा और क्लोजिंग जो है वह ओपनिंग के बराबर ही होगी यह ओपनिंग से बहुत ही स्मॉल डिफिनेंस भी होगी जैसे माले जिए 90 रुपे पर स्टॉपन हुआ एक सो दस तक गया उपर और सतर तक गया नीचे लेकिन वह स्टॉप इक्यानवे र जिसमें बहुत उंचा लंबा अपर शैडू है लेकिन बॉड़ी या तो बिलकुल नहीं है यह बहुत ही छोटी बॉड़ी है इसमें आपको समझा जाता हूँ कि डोजी ठोटा इस तरह से यह ऑगा आपका डोजी किसमें अपर शैडू भी है लोगर शैडू भी है और ओप पॉइंट जो है यह यह ओपिंग भी है इसमें लोवर शैड़ो बिलकुल नहीं है और यह बहुत निगलीजिबल लोवर शैड़ो है लेकिन जो अपर शैड़ो काफी लंबा है नमबर फॉर केंडल को बोला जाता है यह तो इनवर्टेट हैमर यह शूटिंग स्टार यह ग्र को आनेवल एक्जांपल में और क्लियर कर दोंगा कि क्या एक्जाटली होता है कैसे नाम दिया जाता है शूटिंग सार बोलेंगे ग्रेवस्टों डोजी बोलेंगे इनवर्टेट हैमर बोलेंगे और उसी तरह से एक कैंडल होगी जिसमें बॉड़ी ना के बराबर होगी य ज्यादा उसमें डेप्ट नहीं होगी और लोगर शैडव काफी बड़ा होगा तो इसको यहां तो हैमर बोले जाएगा या हैंगिंग मैन बोले जाएगा या ड्राइगन फ्लाइड दूजी बोले जाएगा तो यह भी जहां पर अपियर होती है इस पॉइंट पे चार्ट म उसका नाम बढ़ता है तो यह भी आपको आने वाले एक्जाम्पल्स में एकड़म क्लियर हो जाएगा तो इक चार्ट में या पैटन में दो तरह की कलर्स हो सकते हैं जो ओंबनेशन या तो रेड़ और ब्रेंट घू जोगा जिसमें रेड होगा बेरिश केंडल या नीचे प्राइज नीचे क्लोज हुआ ओपनेंग से या जिसमें प्रैस ऊपर लोग या दूसरा तरकी कॉम्पनेशन होगी वाईट और ब्लाइकम्पने में जिसमें यहों कीवाद सबसे पहला से म इस सिंगल कैंडल पैटर्न है ऐखें के साधिल हो उप Wheels ऑन जाते हैं कुछ फाटर क्यांड में क्वाट्रेहisini that कहुं से तथि पूरे आटन को कंप्रेट करने के लिये और गुंच रहान जिसमें तीन चाहिए हो सकती है उस फैटन को कॉम्रीट करने की लिए तो जो जह है वो सिंगल इंग प्राइटन तो यह बहुत ही इंपॉर्टन कैंडल है और इसका जो मतलब होता है उसमें यह होता है कि जो जी कब बनती है जब ऑपर नीचे की शाड़ों आपर लौर तो यह है कि sellers और बायर डिसाइड नहीं कर पारें कि दोनों में से जारा तकतवर कौन है तो यह अगर ट्रेंड के टॉप या बॉटम पे बनता है तो काफी चांसिस हैं कि वह एक ये रीवधाल हो सकता है उस टेंड का रेकिन अगले दिन की साल Zeit Winter J जाना चाहिए कि वाक्य में रिवर्सल हुआ है कि नहीं हुआ सरफ दोजी से नहीं करना चाहिए कि ट्रेंड एक्चुली में रिवर्स हो गया सेकंड जो कैंडल है वो है ग्रेवस्टों डोट जी जिसको शूटिंग स्टार यहां इंवर्टेड हैमर भी बोलते हैं इस पैटन में ओपनिंग प्राइस है वो लो प्राइस और उपनिंग प्राइस ऑल्मॉस्स सेम होंगे यहां तो एक्जैक्ली सेम होंगे थोड़ा सा अगर नीचे चलिए तो जहां पर ओपन हुई वहां से बायर ने उसको उपर लियाना ही कोशिश की लेकिन हाइस पॉइंट पर जहांके सेलिंग प्रेशर इतना जादा आया कि सेलर ने मजबूर कर दिया उस प्राइस को नीचे उपनिंग प्राइस पर ही जाकि क्लोज जो उपनिंग प्राइस था उसको बॉड़ी बोलेंगे स्केंडल में तो उसमें अगर काफी बड़ा अपर शाडव हो रिशो में तो इस केस में शूटिंग सारी अनुर्ट हमर बोला जाएगा अब इसके अलग-अलग नाम कैसे बढ़ते हैं आपको समझा जाता हूं अगर प्रेवर नीचे की तरह भार रहा है तो उसी तरह से यह उसको उस नाम से दिया उसी वज़े से नाम दिया था शूटिंग स्टार कि यहां से इस पाइट पॉइंट पर यहां से जारतर चांसे हैं कि वह अब सौक नीचे जाएगा हाला कि फिर भी जैसे मैंने बोला था जरू हो जाएगा और यह को अब एंड हो चुका है उसी तरह से अगर यह को हो जकी निद्स चल रहा था और यह ट्रेंड के बॉटम में बनता है तो इसको आदेम स्टिंग साब रहां इमें बन जाता है Nordicam का मतलब क होता है कि इक स्टॉक नीचे खुला यहां पर यहां से ओपर गया और फिर वापिस नीचे आया तो बैसिक लिए यहां पर यहां पर है कि क्योंकि स्टॉक्ट डाउंट्रेंड में था और जादा अब इस फॉर्मेशन के बादमें सेलर्श को नीचे हो उसको नहीं ले आ और बहुत ज्यादा नीचे नहीं हुई तो इसका मतलब यह है कि सेलर्स का जो मोमेंटम था वी पड़ चुका है और सेलिंग शयदा दिरे-दरे खतम होने वाली और बायर्स ने दिखा दिया कि अब हम फील्ड में आगें अब तुम हट जाओ इस तरह इंपर्टन्ट सिग्नल जो है वह ड्राइगन फ्लाइड ओजी जिसको हम हैंगिंग मैं या हैमर भी बोलते हैं इसकेस में उल्टा होता है इसकेस में प्राइस जो है वह ऊपर खुलता है जैसे कि यहां खुल रहे ऊपर खुला यहां से नीचे गया फिर बाइंग लुक्ल वभशास pandemic बन आ है तो यह मैंगिंग मैन होता है जिस तरह से इंसान में लटका दिया जाता है उसके बांद के और वह पिलर के उसमें लटका दिया जाता है वैसा यह हैमर है थोड़ा जिस तरह से शेप को होता है उसी तरह से जिसका भी डिजाइन जो है या शेप है वह ऐसी है यह जो होता है यह नॉमली अगर एक अप्ट्रेंड पर बनता है तो उसको बोलाएगा हैंगिंग मैं अग यहां से सिग्निफाइब करता है कि एक स्टॉक ऊपर गैप खुला लेकिन वहां से इसने सेलर्ज ने एंट्री शुरू कर दी लेकिन क्योंकि अप्ट्रेंड चल रहा था अभी तक तो बायर उस स्टॉक को ओपर तो खीच के ले गए लेकिन वह उपर नहीं बंद करा पाए जैसे कि अभी चल रहा था तो उन्होंने क्लोजिंग के असपर बंद करा दें लेकिन वह और उपर बंद नहीं करा पाए तो इससे साफ पतर चलता है कि सेलर जो है वह अब आ चुके हैं और अब इस टॉक के ऊपर जाने के चांसे काफी कम हो जाएंगे और यह स्टॉक जार करतार उमीडिये की जा सकती है कि अब यह स्टॉक नीची जाएगा और अगर यह पैटन जो है बॉटम और बनता है तो इसको बुलाएगा हैमर तो हैमर जो है यह सिग्निफाय करता है कि मालीजी एक स्टॉक डाउंट्रेंड में था और गैब डाउन के बाद में सेलर उसको अगी और बाया इसको दुबारा ओपर खींश के ले गए उपर तक और उन्होंने स्टॉक को बंद कराया ओपनिंग पॉइंट के आसपास में तो इससे पता लगता है कि सेलर में वो मोमेंटम वो दम नहीं रहा कि स्टॉक को नीचे बंद कराएं और बाया दिखा दिया कि बाया अब स्टॉक को तुम और नीचे में ले आ सकते अब हम आगे हैं तुम ने जितना नीचे ले आने था तुम ले गए अब यह प्राइस इस प्राइस पर काफी अच्छा लग रहा है तो जैसे कि मैंने बोला अगले दिन की कैंडल में देख लेनी चीए लेकिन अगर अ अल्सकी यह पाइंटर्न मुंता है दो केंडल को मिला जिसमें से पहली होगी और अब रबस स्कॉति जो है जो राइच वाली केंडल है यह कैंडल को ल Lord के यह जो लाइन है यह इसकी चोटी है तो इन बॉलिष इनकलफिंग में जो रैट वाली होगी इस ब्लाइक से बड़ी होगी चोटी होगी और यह mostly formation तब बनती है यहां तो जो downtrend है उसका end दिखाने के लिए कि downtrend में बनेगी और उस downtrend की जो left candle होगी last candle वो छोटी होगी और उसके बाद जो candle बनेगी वो एक white candle बनेगी या green candle बनेगी जो पिछली candle से बड़ी होगी यह दिखाने के लिए कि buyers are more stronger than sellers या अगर एक माली जी एक stock consolidation कर रहा है कहीं पर किसी लेवल पर और वहां से वो नीचे नहीं जाता है और वहां पर स्टैगनेट होके decide करना की कुछ कर रहा है कि विसको ऊपर जाना चाहिए नीचे आना है नीचे जाना चाहिए तो एक बेरिश हैनल के बाद एक बुलिश इंगल्फिंग बनता है तो जारातर चांसे हैं कि वह अगर पहले अप्रेंट चल रहा था और बीच में consolidation का एक थोटा टाइम पिरेड आया तो बुलिश इंगल्फिंग बनने के बाद में जारातर चांसे हैं कि वह सिगनल है कि यह अप्रेंट यह हैं यह कंटीनि कर लिचन करता है 1974 यह एक था बुलिश इंगल्फिंग का इद्दा मुटा है इसमें पहले अप्रेंट चल रहा था बुलिश यानए ऑप्र का ट्रेंट लेकिन जब ठेंट खथम होने वाला होता है और सेलिंग जब आने वाली होती है तो बीच बीच में आ जाते हैं बेर इतनी स्ट्रॉंग सेरिंग करते हैं कि वह पिछली जो बुलिश कैंडल है उसको पूरा का पूरा इंगल्फ कर लेते हैं और यह दिखाते हैं कि भी हमने ऊपर से शुरू कराया जो हमारा उपनिंग था वह पॉंट यह था क्लोजिंग जो पॉंट है वो यह है तो आपकी जो पिछले दिन की कैंडल है वो पूरी इंगल्फ हो चुकी है तो आप पीछे हड़ जाओ और यह ट्रेंड तब बनता है यहां तो जब अप्टेंड खतम होने वाला आता है तब यह अगर एक डाउन ट्रेंड के बीच में एक बेरिश ट्रेंड खतम नहीं हुआ है तो इसमें जो रेड कैंडल है या ब्लाक कैंडल है वह कम्पलीटी इंगल्फ कर लेगी उस वाइट कैंडल को पिछले वाले वाइट कैंडल को और उससे जो वियर्स हैं वो बुल्ष को बता देंगे कि यह अभी तक बीच्डूल में ह और बुल्स उसको देखके पीचे हड़ जाते हैं कि सिंग पैटन एक बुलिश पैटन है डाउंट्रेंट के खतम होने के समय आता है और यह जो वाइट यह ग्रीन कैंडल है यह ब्लाक कैंडल के नीचे से शुरू होगी यानिकि अगर ब्लाक कैंडल यहां खतम होई तो यह य छोड़िंगा जाएगाल लेकिन और जाइश ब्लाक के आदे से चाहिए लिस्त तो बहुत यह जाएगा लेकिन फिर हमें देखना चाहिएक एगले दिन कोई बी बुणिश पैटन वंगता है तो चांसिए कि अगले दिन का जो बुणिश पैटन होगा वह इस के ओपनिंग प्राइस को प्राइस को क्रॉस करके और उपर बंद होगा तो उससे और पिंफर्म हो जाएगा कि अब तो जो बेरिश रेंड है वो खतम हो चुका है डाक्लाउड कवर डाक्लाउड कवर जो है वो पिरसिंग पैटरन के ऑपोजिट का ट्रेंड है तो यह तब होता है जब एक अप्ट्रेंड खतम होने वाला होता है और इसमें क्या होता है जो जहां आपका वाइड केंडल खतम होई उससे उपर ओपनिंग होगी इसकी और यह जो क्लोज होगा यह वाइड केंडल के हाफ से नीचे क्लोज होगा तो उपर से शुरू होके नीचे आता गया ग्यापक खुला थोड़ा सा उपर गया और इसके बाद नीचे आके आदे से जाला कवर कर लिया इसने इस वाइट कैंडल का और इसके नीचे अगर होता है तो यह बहुत स्ट्रॉंग सिग्नल है बुल्ज को कि अब सेलिंग आ गये बियर्स आगे हैं मार्केट में और अब हमें हट जाना चाहिए और अगर इसके बाद की जो कैंडल है वो भी एक बिरिश कैंडल बने तो कंफर्म हो जाएगा कि वो अप्ट्रेंट जो है वो अब रिवर्स हो चुका है और आप बियर्स जो है वो हट जाएंगे अब जो होती है तो पहला केंडल जो है वो डांटेंड दिखाएगा दूसरा केंडल जो है वो डोजी की तरह बनेगा और एक बहुती छोटी बॉडी जो यह बन रही है यहां पर उससे पहले यह जो बेर इस चैंडल बनी जिसका नीचे की तरफ था यह बनी इसने और क्यूंकि अगर एक ग्रीन या वाइट कलर डोजी बनती है तो बहुत ही अच्छी बात है और अगर ग्याप डाउन खोलती है तो और भी अच्छी बात है तो ग्याप डाउन खुलने का मतलब यह है कि बियर्ज ने उसको नीचे खोलत दिया और ओपनिंग प्राइस था यह वाला थोड़ा सा मेहनत की और उसको हलका से नीचे क्लोस करा है लेकिन फिर भी ग्रीन कैंडल बनी या वाइट कैंडल बनी तो यह बहुत ही स्टॉंग सिग्नल है बियर्ज को कि अब बायर्स आगे हैं और अब सेलिंग और जादा पॉसुबल नहीं है इस स्टॉक और जादा गि पूरा रिट्रेस कर लिया चाहे वह उससे उपर ना भी इससे उपर बहुत ही अच्छा है लेकिन अगर इससे उपर प्लोज नहीं होती है लेकिन वाइट कैंडल बनती है तो भी काफी मैट्वपूर्ण है यह सूचना बियर्स को कि वह यह आप हट जाओ अब यह डाउंट कैंडल से उपर कुलती है तो यह बहुत इंपर्टन इंडिकेटर है क्योंकि महींट तो यह बहुत ही इंपर्टन टीकेटर है इसमें जारद तर कि यह घंप हो जाता है कि यह तो एपर hazard है खता हो और इस recibर को आ जाता है मॉनिंग स्टार और एक बात बहुत है कि जो सेकंड गैंडल है वह हैमर या इन्वर्टेट हैमर भी हो सकती है जुरूर निया कि वो जी हो हुआ है यानकि यह दोजी स्टार स्थार्ड और हैंगिंग मेम घू सकता है तो अगर yeilenा वाट दो kो चुका था बायाज ने फिर कोशिश की लेकिन वो ओपनिंग प्राइस से उपर उसको क्लोज ने कराता है अगर क्लोज कराया लेकिन उसके अगले दिन अगर गैप डाउन केंडल खुलती है और वह बेरिश केंडल होती है जैसे कि यह और आप ध्यान देंगे तो यह भी देख लेकिन अगर आदे से जादा भी कवर कर चुकी है और बनती है तो अब यह अप्रेंट खतम हो चुका है और आवा पीछे हट जा और यहां से स्टॉक नीचे जाएगा कि कर कि कर इस वहन दो मोस्ट इंपॉर्टन प्रेशल पैटन और यह मैं आपको सुन जाता हूं कैसे यह यह उसकी लास लेट बनी इस किम उसके बार को अगली जो कैंडल बनी या निकि जो ससके कैंडल बनी वो उसी ऑपनिंग में से बनी और उस ओपनिंग से उसने नीचे मुड़के नहीं देखा वो सीधा उपर जाती रही तो यह बहुत ही पाउर्फुल बहुत ही स्टॉंग सिग्नल है बेर्स को कि अब की डाउंट्रेंड खतम हो चुका है अब हम आगे हैं और अब हम इस टोक को उपर ही लेकि जाएंगे और उसी तरह से अगर यह पता लगा गिए बीच में आगे हैं उन्होंने क्या किया इज ओपनिंग प्राइस वाइस का उसी प्राइस के आसपास से उन्होंने अगले दिन घ्राव खोला उस टॉक को और उसके बाद वह पूरा दिन उस टॉक को नीचे लेकि गए और एक बेर स्केंडल बनाई तो यह होगी आपका डिवर्सल अफ अप्ट्रेंट और यह बहुत ही इंपॉर्टन चीज है कि दो इंपॉर्टन पॉइंट्स आपको धियान में रखने वाले हैं कि यह जो खिकर है इसमें दोनों कैंडल जो हैं यह ऑपोजिट डिरेक्शन में होंगी और दोनों का जो ओपनिव प्राइस है और लेकिन डिरेक्शन ऑपोजिट होगा और यह अप्ट्रेंट को डाउंट्रेंट में कंवर्ट करेंगी और इसका सबसारा इंपक्त अपड़ता है जब कोई स्टॉक और बॉर्ट यहां और इसमें पूरा डेली चार्ट है तो इसमें आपको थोड़ा सा क्लेरली समझ में आजएगा कि जो हमने पैटर्स अभी तक डिसकस किये हैं सारे पैटर्स नहीं इसमें अप्योंकि हर चार्ट में या नहीं हैं पर रेवर्स हुए रहें जहां जहां आया हैं यह नहीं FM गलफिंग पैटन बना यहां पर इस पैटन के बाद से अगर आप देखें तो उससे पहले जो स्टॉक था यह एक लाइन में चल रहा था यहां पर एक सब्सक्राइन में कंसिस्टन था नीचे नहीं गिर रहा था लेकिन यह पैटन बनते ही जिस फॉल ना शुरू हो गया उसके बाद थोड़ा सा उपर गया कोशिश किया इसने की एक नया हाई बना ले पर नया हाई बनानी मैक्सिम यहां तक जा पाया और उसके बाद में दुब उससे कंफर्म होगा कि यह डाउनवर्ड मोवम्मेंट चलती रहेगी उसके अगर हम यहां देखें यह वाला पार्ट यहां मैंने एरो बनाया हुआ और इंसर्कुल किया हुआ है तो यह बना है डूजी अब यह जो डूजी है इसका हमने बुला था कि बॉड़ी अपर आपको जैसे मैंने पर एक्स्पेंड किया था मॉर्निक स्टार पैटर्न के बाद में एक अप्ट्रेंट चुरू हो जाता है तो वह हमें इस ग्रीन केंडल बहुत ही स्टॉन ग्रीन केंडल बनी उससे हमें पता लगया कि यह बायस इंटर्स दिखा रहे हैं स्टॉक में इस स्टॉप पैटर्न बेसिकली एक डोजी की ही थोड़ी वेरियेशन है डोजी और इसमें फरक यह होता है कि इस डोजी की जो रेंज होती है पूरे दिन की यहनिकि हाइस पॉइंट से लेकर लोग पॉइंट तक पूरा रेंज मिला के वह थोड़ी सी छोटी होती है यह चोटी होती है और पी थोड़ी दो यह बना तो यह उसमें रेलिवन्स यह यह स्पिनिंग टॉप जो बना है उसमें एक तो गया प्प बना है दूसरा ग्रीन घर जा वाना वीच मीन्स एक तो ओपनिंग वैसे ही पिछले दिन की ट्लोजिंग से गयाप हुई और काफी तो यह इछी ग्याप अब हुई क्लोजिंग काफी नीचे वी थी पिछले दिन की रेड चैंडल की विजह से और अगले दिन की यूपर है पिछले दिन की खोले चैंडल और उसके बाद में जो शाडूस बने वो तो काफी लंबे बने लेकिन जो ऐन हुई है वो और भी ज्या अब इसकी वज़े से यह दो थीन पैटर्स चार पैंडल के गार पैटर्स देखें इसको कंभाइन करके इसका एफेक्ट देखें इसकी कहानी समझें यह चार पैटर्स अब क्या कहानी समझाना चाहते हैं तो इससे हम समझ जाएंगे कि अब बियर्स ने समझ लिया है और बुल्स ने समझा दिया है कि भीया अब हमारी बारी है और हम स्टॉक को ऊपर लेके जाएंगे तो यह स्टॉक ऊपर जाना शुरू हुआ थोड़ा सा रेसिंस आया आप यह देखेंगे कि यहां इस पॉइंट पर थोड़ा वैसिंस आया थोड़ा वैसिंस आया यहां पर लेकिन उसके बावजूद भी स्टॉक नीचे नहीं गिरा जागा इस ग्रीन कैडल को ब्रीज नहीं किया और दूसरा थूंटी डे फिफ्टी डे टूंडे डे की यह में लाइन से वहां से भी जो स्टॉक है ऊप पर डूस करना शुरू किया तो देरे देरे करके इसने सारे में इसको ब्रेक ब्रीज कर दिया लेकिन आब हम चौथे अपने पैटन पर आते हैं जो कि शूटिंग सार बना तो आप यह देखेंगे कि शूटिंग सार बनते ही उसके बार इस टॉक ने रिलाइंस ने कोई और ने हाई नी बनाया इस प्रैटन के बनने के बार उसके रूटिंटन सी नीचे गिर रहा है और यहां से थोड़ा साइस को सपोर्ट मिल रहा है क्योंकि पुराना पॉइंट का सपोर्ट है लेकिन अब यहां से अगर यह उपर गया फिर तो यह शायद नहीं है भी बना सकता ह लेकिन अगर यहां से इसको मुमेंटां उपर का नहीं मिला तो हो सकता है यह पुराने जो लोज हैं दोबार टेस्ट करें तो यह आने वाला समय बताएगा लेकिन इस समय थोड़ा सा वीक्नेस लग रही है लाइंस में आप देखेंगे कि रेट कैंडल्स जादा हैं ग्रीन कै इसके लिए यह दो बहुत जादा लबी नहीं है लेकिन उनका उमेंटम जादा नहीं था तो हम इससे यह अंदाजा लगा सकते हैं कि अब इसमें वीक्नेस आएगी और हो सकते आने वाले दिनों में आप इसको नीचे जाता हो देखें यह वीडियो बहुत जादा लंबी न दाले हैं हाला कि Candlestick Patterns के Secondary Patterns भी होते हैं जिन से भी प्राइस मुमेंट का अंदाजा लगा जा सकता है या डिरेक्शन का अंदाजा लगा जा सकता है लेकिन वो वीडियो मैं सेकेंड पार्ट में तब बनाऊंगा जब मुझे इस वीडियो के 5000 से उपर लाइक्स मिलेंगे तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसको जुरूर लाइक का बटन दबाईए और अपने और फैमिली और फ्रेंट्स के साथ शेयर कीजिए ताकि इसके लाइक्स जो है वो 5000 से उपर हो जाए और मैं इसका सेकेंड पार्ट बनाने के लिए मुझे इसक फॉलो करते हैं और किस-किस के लिए सारे पैटन्स नहीं थे किसको इन पैटन्स मेरे समझाने से हेल्प मिली आप कोमेंट्स में जरूर लिखेगा और कंक्लूशन में यह बोलना शाम होगा कि एक स्टॉक का अगर एक रीजनेबल पीरड आफ टाइम तक चार्ट देखा जा है तो यह जरूर कहीं नगे पैटन्स आप आइंटिफाय कर पाएंगे जो हमने बोले हैं और इनको आप दुबारा से वीडियो देखिएगा उससे आपको थोड़ा सा और क्लारेटी आ जाएगी कि हमने क्या बाते की और यह जैसे मैंने आपको एक्जांपल में दिखा है ज इसलिए उन्होंने शूटिंग सार बना या जा रहा था तो वहां से मुम्मेंट ऊपर शुरू होई तो यह सब चीज़ें वायर्ज की साइकॉलोजी को रिफ्रेक करते हैं क्योंकि एक स्टॉक यह तो उपर जाता है यह नीचे जाता है बीचका तो गरिस्तनी है यह तो उस चीजे होती है यह बायर होगा यह सेलर होगा तो जो जादा स्टॉंग होगा स्टॉक में जाएगा अगर सेलर जादा स्टॉंग होंगे तो स्टॉक नीचे जाएगा बायर स्टॉंग में तो स्टॉक उपर जाएगा तो यह अंडर सेंड करना बहुत जूरूरी है कि कौन ज बहुत ज़रूरी है देखना इसलिए आपको स्टॉक की कहानी पता चलीगी कि पल पल उसका में डे टुड़े वेसिस पे विकली बेसिस पे आवरली बेसिस पे क्या हो रहा है और इससे आप रूमर्स को अवाइड कर पाएंगे किसी ने आपको SMS पे टिप देदी किसी ने न्य चलता था कोई मेजर पैटर्न आपको स्पॉट हुआ की नहीं हुआ और उसके बेसिस पे हैं आप डेसिजिए तो आपको लॉस ना के बराबर होगा या मुस्की प्रॉफिट होगा ना के बराबर तो शुरूआत नहीं आता जब तक आपको एक्सपर्टीज नहीं आती लेक नहीं होती तो आप कमेंट से जुरूर लिख के बताईगा कि आपको एसेशन कैसा लगा और आपको और बी बहुत सारे इंट्रमेटिव वीडियो में आपके लाता रहूंगा जिसमें आपका नॉलिज बढ़ता रहे जिसमें टेकनिकल इंडिकेटर्स होंगे मीचल फंड्स कुन सा पैटन बन रहा है उस सब चीज़ें हम आने वाले वीडियो में बात करेंगे तो इसलिए आपका सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन आउन करना बहुत जुरूरी है तापके आपको मेरे आने वाले वीडियो के बारे में इंटिमिशन मिलती रहे और आप देख कर देखके